प्यारे बच्चों, नमस्कार। हिंदी की कक्षा में आपका स्वागत है। कल हमने अपनी हिंदी की कक्षा में बेटा पाठ नंबर चार को पढ़ने का अभ्यास किया था। आज हम अपनी भाषा माधुरी किताब में से पाठ नंबर चार के पीछे आपका जो अभ्यास कार्य दिया गया है उसको करेंगे। तो आप अपनी भाषा माधुरी की किताब पेज नंबर आठ पर खोलेंगे। ये देखिए बेटा, ये है आपकी भाषा माधुरी किताब पर पाठ नंबर, सॉरी, पेज नंबर आठ। सबसे पहले इसमें दिया है हेडिंग नंबर एक, मौखिक उत्तर दीजिए। यहाँ पर बेटा आपको कुछ प्रश्न दिए गए हैं, आपने इनका उत्तर मौखिक देना है। मौखिक का मतलब होता है बेटा बोल कर देना। आपने इन प्रश्न उत्तरों को अपनी ही हिंदी की कॉपी पर नहीं लिखना, आपने इनके सिर्फ बोलकर उत्तर ही देने हैं। ये आपका मौखिक कार्य है। देखिए सबसे पहले प्रश्न है आपका, अखिल डलिया भरकर क्या लाया? क्या लाया बेटा? इसका उत्तर आएगा दाना। हमने पाठ में बेटा ये सारे प्रश्न हमने किए थे, तो आपको इनके उत्तर भी पता होंगे। तो पहला प्रश्न क्या है? अखिल डलिया भरकर क्या लाया? तो इसका उत्तर क्या बताओगे आप? दाना। आगे देखिए, चिड़िया ने अपना घर किससे बनाया? चिड़िया ने अपना घर किससे बनाया? तिनका तिनका लाकर। अगला प्रश्न, चिड़िया क्या खाकर उड़ गई? उत्तर क्या आएगा बेटा? अगला प्रश्न देखिए बेटा, प्रश्न नंबर घ, छवि किस पर बाजार गई? छवि किस पर बाजार गई? किस पर गई थी बेटा? साइकिल पर। तो इसका उत्तर क्या आएगा? साइकिल पर। अगला प्रश्न, घर में कौन आया? कौन आया घर में? अतिथि। अतिथि किसको कहते हैं बेटा? मेहमान को। तो घर में कौन आया? अतिथि। ये थे बेटा आपके पांच प्रश्न जिनका आपने बोलकर ही उत्तर देना है। आपने इसका अभ्यास भी इसी तरह से करना है। आगे देखिए प्रश्न नंबर च, रविवार के दिन आप क्या क्या करते हो? ये आपने खुद से बेटा सोचकर बताना है कि आप रविवार का दिन कैसे बिताते हो, आप उस दिन क्या कुछ करते हो। आगे आ जाइए बेटा हेडिंग नंबर दो पर, क स्तंभ में दिए गए अधूरे वाक्यों को ख स्तंभ के वाक्य से मिलाते हुए पूरे कीजिए। यहाँ पर बेटा आपको मैचिंग करनी है, आपने मिलान करना है। दोनों साइड पर आपको वाक्य दिए गए हैं लेकिन ये वाक्य अधूरे हैं, आपने इनका मिलान करते हुए इनको पूरा करना है। देखिए सबसे पहले हम इनकी रीडिंग करते हैं। क वाले कॉलम को देखिए, रविवार का रिमझिम बारिश, छवि छत, अखिल डलिया भरकर। अब दूसरा कॉलम देखिए, दाना लाया, पर आई, दिन आया, आ गई। अब इसकी देखिए मैचिंग हम कैसे करेंगे। रविवार का, इसकी मैचिंग बेटा दिन आया, रविवार का दिन आया, रिमझिम बारिश आ गई, छवि छत पर आई, अखिल डलिया भरकर दाना लाया। ये सारे वाक्य बेटा आपके पाठ के अंदर आए थे। अगर आपने अच्छे से रीडिंग की होगी तो आप इनकी मैचिंग भी आराम से कर सकते हो। ओके, अब अगला हेडिंग देखिए, नीचे लिखे वाक्यों को सही क्रम दीजिए। नीचे आपको बेटा कुछ वाक्य लिखे गए हैं। जिस तरह ये पाठ में ये वाक्य आए थे, आपने इनको उसके अकॉर्डिंग आपने इनको क्रम देना है, मतलब कि नंबर देना है। जो वाक्य पहले आया था उसको देंगे हम नंबर एक, जो वाक्य बाद में आया नंबर दो, इसी तरह नंबर तीन, नंबर चार। अब यहाँ पर वाक्य रीड करिए। तिनका तिनका लाकर घर बनाया, फिर बारिश थम गई, आकाश पर काला बादल छाया, मिठाई खाकर रविवार का दिन बताया बिताया। इसमें सबसे पहले वाक्य कौन सा आया था? तिनका तिनका लाकर घर बनाया, तो इस वाक्य को देंगे नंबर एक। उसके बाद नंबर दो पर आया आकाश पर काला बादल छाया, इसको देंगे नंबर दो। उसके बाद फिर बारिश थम गई, इसको नंबर तीन, और मिठाई खाकर रविवार का दिन बता बिताया, इसको नंबर चार। इस तरह से हमने इन वाक्यों को क्रम दे दिए जिसके जिस क्रम में ये लेसन में आए थे। अगला हेडिंग देखिए, पाठ में आई खाने की कोई दो चीज़ों के नाम लिखिए। हमने लेसन में पढ़ा था बेटा, छवि बाजार गई थी, क्या लेने, सामान लेने। वो सब बाजार से क्या लेकर आई थी? मिठाई, नारियल, किशमिश। तो इन तीनों में से कोई भी दो खाने की चीज़ों के नाम आप यहाँ पर लिख देंगे। आगे देखिए बेटा, ई मात्रा के और नए शब्द। आपको यहाँ पर ई मात्रा के कुछ नए शब्द दिए गए हैं, आपने इनको पढ़ने का अभ्यास करना है। देखिए हम इसको एक बार पढ़ते हैं। ती न का तिनका, शी का र शिकार, बा रि श बारिश, ना रि य ल नारियल, की श मी श किशमिश, मा ची स माचिस, चिड़िया, रि म झी म रिमझिम, डा की या डाकिया, अ ति थी अतिथि, सा ई की ल साइकिल, द ली या दलिया, पी घ ल पिघल, मी ठा ई मिठाई, र वि वा र रविवार। तो ये थे बेटा आपके ई मात्रा के कुछ शब्द। आपने इन सारे शब्दों को पढ़ने का अभ्यास करना है। ओके, तो ये था बेटा आपका पाठ नंबर चार का अभ्यास कार्य। आज आपने अपने इस पेज को कंप्लीट करना है। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।